आज के क्लास में हम बताएंगे कि एक डिसमिल का लंबाई चौड़ाई क्या होता है। कुछ व्यक्ति का क्वेश्चन था कि सर एक डिसमिल में कितना लंबाई चौड़ाई होगा, तो हम आपको क्लियर कर देते हैं और आप भी उस तरीका से निकाल सकते हैं कि आप कितना लंबाई और चौड़ाई रखना चाहते हैं। देखिए गौर कीजिएगा, देखिए हम आपको स्क्वायर फीट में ही बताएंगे और स्क्वायर करी में ही बताएंगे। मतलब कहने का मतलब स्क्वायर फीट में मान लेंगे एक डिसमिल का और स्क्वायर करी में लेंगे, और लग्गी वगैरह क्या बोलते हैं वो डेग भी होता है, मीटर में भी, गज में भी होता है, ठीक है, स्क्वायर गज स्क्वायर मीटर सब में होता है। लेकिन हम जो है हम आपको एक तरीका बताते हैं, वो तरीका अगर समझ जाते हैं सब में आप निकाल लेंगे। स्क्वायर फीट में भी रहेगा, यानी स्क्वायर मीटर में अगर डिसमिल का मान रहेगा तो स्क्वायर मीटर में भी निकाल सकते हैं, स्क्वायर गज में भी निकाल सकते हैं, स्क्वायर कड़ी में भी निकाल सकते हैं, स्क्वायर फीट में भी निकाल सकते हैं, या स्क्वायर स्क्वायर हाथ हो, स्क्वायर डेग हो, स्क्वायर बित्ता हो, स्क्वायर इंच हो, सब निकाल सकते हैं। लेकिन तरीका आपको समझना होगा सबसे पहले। देखिए तरीका, जैसे हम ले लेते हैं एक डिसमिल का मान, एक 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 करके ले लेते हैं। देखिए डिसमिल, देखिए अगर स्क्वायर फीट में देखें देखेंगे तो एक डिसमिल में जो है ना, ठीक है, एक डिसमिल में चार सौ पैंतीस दशमलव सिक्स स्क्वायर फीट जमीन होता है। कितना होता है एक डिसमिल बराबर, क्या एक डिसमिल बराबर कितना होता है, चार सौ पैंतीस दशमलव छः स्क्वायर फीट। स्क्वायर और ये फीट शॉर्ट फॉर्म में हम लिखा लिख दिए, ठीक है, ये स्क्वायर है ये फीट है, तो चार चार सौ पैंतीस दशमलव छः स्क्वायर फीट, ठीक है। देखिए इसमें हमको सबसे पहले स्क्वायर फीट में ले लेते हैं, फिर स्क्वायर कड़ी में ले लेंगे, ठीक है। इसको हमको लंबाई और चौड़ाई में निकालना है कि इतना जमीन का लंबाई चौड़ाई कितना लेंगे जो परफेक्ट बैठेगा। देखिए कोई भी जमीन हो या कोई भी प्लॉट हो, प्लॉट को जब हम कटिंग करते हैं ना, कोई भी यानी प्लॉटिंग करते हैं, यानी कोई भी प्लॉट है प्लॉट उसको बांटते हैं या बंटवारा करते हैं, तो अधिकतर जो है माइंड में ये रहता है कि स्क्वायर शेप में आ जाए, अधिक से अधिक स्क्वायर और आयतकार शेप में अच्छा आ जाए, जिससे उस पर कोई भी चीज़ व्यवस्थित तरीका से आ जाए। नहीं तो आप जो मान के चलिए एक फीट चौड़ा और सौ मीटर जो है लंबा रहेगा तो उस ज़मीन पे कुछ कर सकते हैं। एक फीट में आप अच्छा से चल भी नहीं सकते हैं, दो फीट में अगर रखेंगे तो रोड जैसे हो जाएगा। लेकिन आपको मकान बनाना हो या कोई चीज़ के लिए आपको एक शेप अच्छा से अच्छा शेप पकड़ने का कोशिश करते हैं। तो इसी प्रकार हम इसमें देखते हैं। देखिए अगर इसका इसका अगर चौड़ाई चौड़ाई हम ले लेते हैं, फिर लंबाई निकालेंगे या लंबाई ले लेंगे चौड़ाई। चलिए चौड़ाई अगर हम ले लेते हैं कि इसका चौड़ाई जो है बीस, क्या ले बीस फीट लेंगे तो इसका लंबाई कितना आ जाएगा, तो लंबाई क्या आएगा, तो लंबाई कैसे आएगा, तो लंबाई कैसे निकालेंगे। देखिए इसमें लंबाई निकालने के लिए लंबाई बराबर वाट, तो लंबाई कैसे निकालेंगे, देखिए ये हमको ज्ञात करना है। तो यहाँ लिखेंगे लंबाई बराबर पूरे चार सौ पैंतीस दशमलव छः स्क्वायर फीट टोटल जमीन है, ठीक है। टोटल जमीन में अगर हम बीस से भाग दे देंगे, ठीक है, कितना से, बीस से भाग दे देंगे, यानी बीस फीट से, यानी चौड़ाई से भाग दे देंगे, पूरे एरिया ले लेंगे, पूरे एरिया में चौड़ाई से अगर भाग दे देते हैं तो वो लंबाई निकल जाएगा, यानी बीस फीट है, कितना है, फीट है, ठीक है। तो इसको जब काटेंगे तो ये आ जाएगा इक्कीस दशमलव सात आठ फीट फीट। तो इस जमीन का जो शेप देखेंगे बीस फीट चौड़ाई होगा, ठीक है, और इक्कीस दशमलव सात आठ लंबाई होगा। ये परफेक्ट शेप में आएगा। अगर आपको मन हो कि नहीं इसके अलावा हमको ये पंद्रह ही फीट चौड़ा रखना है तो पंद्रह फीट ले लेंगे, पंद्रह से भाग दे देंगे, यहाँ पे कुछ और निकल जाएगा, ठीक है। तो आप जितना रख, लंबाई या चौड़ाई आपको एक लेना पड़ेगा कि कितना रखना चाहते हैं जमीन के अनुसार, कि इस पूरे व्यवस्थित तरीका में एकदम सेटल, एकदम सेटलमेंट जो होता है ना, प्लॉटिंग बाय प्लॉटिंग, वो अच्छा से हो, बेहतर तरीका से हो। तो आपको इसमें मॉडिफाई भी यानी आप चेंज भी कर कर सकते हैं, परिवर्तन। बीस के जगह पे पंद्रह रखेंगे तो कुछ नहीं, यहाँ पंद्रह रखेंगे और यहाँ पंद्रह से पंद्रह से जब पूरे एरिया में जब आप चौड़ाई यानी पंद्रह से लंबाई भाग दे देंगे तो वो निकल जाएगा कुछ और। तो चेंज अपने हिसाब से आप कर सकते हैं, ये एक तरीका है, ठीक है। हम दूसरा ले लेते हैं इसी तरीका जिससे आपको आसानी हो जाए। अब हम क्या करते हैं, इसमें अगर एक डिसमिल का मान स्क्वायर करी में रहेगा तो क्या स्क्वायर करी में, सबसे पहले समझिए एक डिसमिल में एक हजार कितना, एक हजार स्क्वायर, ठीक है, स्क्वायर या वर्ग करी आप बोल सकते हैं, स्क्वायर करी, ठीक है, करी, इसको हम हिंदी में लिख दिए ऐसे वर्ग करी, इसको लिख सकते हैं वर्ग करी, ठीक है, हिंदी में वर्ग करी, ठीक है। स्क्वायर को स्क्वायर को ही हिंदी में वर्ग कहते हैं और वर्ग को इंग्लिश में स्क्वायर कहते हैं, ठीक है। तो इसको हम ब्रैकेट में लिख दिए, इसका मतलब यही होता है, ठीक है, समझ लीजिएगा। ऐसे मिटा देते हैं, समझ ही गए होंगे आप, थोड़ा स्पेस भी बन जाएगा। अब देखिए अब ये एक सौ स्क्वायर कड़ी है, इसको किस शेप में हम लें जिससे क्या होगा, जिससे ये जो ज़मीन है ना एक अच्छा प्लॉट में आ जाए। तो हम क्या करेंगे, इसका जो है कुछ हम क्या करेंगे, जैसे चौड़ाई, चौड़ाई या लंबाई कुछ भी आप ले सकते हैं, हम चौड़ाई ले रहे हैं। चौड़ाई अगर तीस करी ले, तीस करी लेते हैं तो इसका लंबाई कितना आ जाएगा, क्या लंबाई मतलब लंबाई कितना आएगा, वाट लंबाई हमको निकालना है। तो उसके लंबाई बराबर हम लोग क्या करेंगे, लंबाई निकालने के लिए हम क्या टोटल यानी एक डिसमिल जमीन यानी टोटल एरिया में हम क्या करेंगे, चौड़ाई से भाग दे देंगे, लंबाई निकल जाएगा। जैसे एक हजार, ठीक है, एक हजार, ठीक है, कड़ी को यानी स्क्वायर कड़ी को, स्क्वायर कड़ी को, ठीक है, अगर हम भाग दे देते हैं क्या चीज़ से, चौड़ाई से, तो तीस कड़ी से भाग देते हैं, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा। देखिए अब हम क्या करेंगे, गौर कीजिएगा, ध्यान देने वाली बात है, ठीक है। इसको हम क्या करेंगे, देखिए कड़ी हम हिंदी में लिख देते हैं, समझ में आएगा आप लोग को। कड़ी यहाँ पे स्क्वायर कड़ी लिख देते हैं, वर्ग कड़ी, वर्ग कड़ी। बहुत सारे व्यक्ति कमेंट करते रहते हैं उस कारण से, ठीक है। आप इसको काटेंगे तो ये आ जाएगा, देखिए ये आपको तैंतीस दशमलव तीन तीन, ठीक है, कड़ी, क्या कड़ी। देखिए तो ये अगर हम इस एक डिसमिल ज़मीन को अगर मान स्क्वायर कड़ी में हमको लेना है तो उसका अगर तीस कड़ी अगर हम लंबा लेते हैं तो चौड़ाई तैंतीस दशमलव तीन तीन कड़ी आ जाएगा, ठीक है। तीस कड़ी चौड़ाई और तैंतीस दशमलव तीन तीन कड़ी लंबाई आ जाएगा, ये लंबाई निकला है, ठीक है। इस प्रकार आप निकाल सकते हैं, ये आसान विधि है, ठीक है। और आप इसमें भी मॉडिफाई कर सकते हैं, मन होगा कि नहीं हमको तीस के जगह पे पैंतीस रखना है या पच्चीस रखना है, तो कुछ भी रखेंगे, बस यहाँ पे चौड़ाई से भाग दे देंगे, लंबाई निकल जाएगी। ये आसान तरीका है, ठीक है। और हम आपको आसान तरीका ही यहाँ पे बताते हैं। यहाँ पे आप सीखते हैं कि आप जो अमीन का, देखिए ज़मीन से जुड़ा हुआ बहुत सारे सूत्र होते हैं, सो बहुत सारे अमीन उसको रट रट के याद करके रखे रहते हैं, लेकिन यहाँ पे उस सूत्र का निर्माण कैसे हुआ है, जन्म कैसे लिया है, वो चीज़ हम आपको पढ़ाते हैं, जिससे उस सूत्र को याद रहे या ना रहे, आप एकदम आसान तरीका से कर सकते हैं, ठीक है। जो ट्रेनिंग यहाँ पे होता है, मेरे अलावा और सारे अमीन होते हैं, ठीक है, और सारे अमीन होते हैं। जैसे अभी प्रैक्टिकल हुआ था तो तीन अमीन, मेरे अलावा तीन अमीन और थे और फुल्ली प्रैक्टिकल चल रहा था। तो यहाँ ये नहीं है, यहाँ पे अमीन का टीम के द्वारा आपको प्रशिक्षण दिया जाता है, यानी ट्रेनिंग दिया जाता है। ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों माध्यम से कहीं से भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर ऑनलाइन ये करते हैं तो थ्योरी क्लास आपका ऑनलाइन चलता है, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के लिए कुछ दिन के लिए आते हैं और आपको फुल प्रैक्टिकल करवा दिया जाता है। तो चलिए, अगर आप कोर्स वगैरह करना है, ट्रेनिंग लेना है या बुक लेना है, या आपको और चाहते हैं कि इसी प्रकार का वीडियो और देखें तो अपना यूट्यूब चैनल भी है Kishor Amin Training. क्या? Kishor Amin Training यूट्यूब पे, क्या पे? यूट्यूब पे जाके सर्च करेंगे, हज़ारों वीडियो है, वहाँ पे आप आराम से बारीकी से सारे वीडियो देख सकते हैं। और आप लोगों से अनुरोध है कि आप चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो आप फेसबुक को फॉलो कर लीजिएगा, जिससे कुछ नहीं हम दोनों का रिश्ता जो है ना बना रहेगा, हर एक चीज़ का नॉलेज आप लोगों से शेयर होता रहेगा। चलिए ठीक है, मिलते हैं अगले क्लास में। आज के क्लास में बस इतना ही। जय हिंद।